लूट का खुलासा लूटी गए नगती के साथ 3 लूटेरे गिराफ्तार मुरदबाद के कड़गर पुलिस ने पशु वेपारी से हुई लूट का खुलासा कड़ती पी तीन आरोप्यों को गिराफ्तार करके उनसे लूटी गई रकम भी बरामत की है इन आरोपियों ने पशुवेपारी को लिफ्ट देने के बाहने कार में बिठाकर मंजोला छेत्र में फेक दिया था इस्पिसिटी अमित आनल ने ठाना करका छेत्र में चार दिन पूर्व हुए पशुवेपारी के साथ हुई तीन आरोपियों को मीडिया के सामने पैश किया है दरसल घटना तीन अगस्त की है बरेली के रहने वाले पशुवेपारी एते श्याम को आरोपियों ने बरेली तक ल कि तो लुटोरों का सरगना बिक्की और को संजे वर्मत दस्सराय का ही निकला उसने अपने दो साथियों रवी और जितेंद्र के साथ मिलकर इस लूट को अंजाम दिया था रवी और जितेंद्र पड़ोसी पड़ेश उत्राखंड के काशिपूर के रहने वाले हैं पुलि की सूचना आए थी जिस पे आज कटगर ठाने ने बहुती सराने कारे करते हुए इस लूट में जितने सम्मिलित थे लोग थे उनकी गिरफतारी की गई है इसमें जो पश्यू वियापारी का एक नौकर था वो धायला रुपे लेके चला था और उसे को बीच में हनुमान इसमें इनकी गाड़ी को ट्रेस किया गया तो इनकी गिरफतारी की गई इनके पास से एक लाग चौवन हजार रुपे बरामत किया गया है साथ ही एक कमंचा और दो जिंदा कार्तुष बारा बोर एक नाजाय चाकू और जो घटना में इनके द्वारा जो स्विम टिजायर यूज की गई थी उसको भी बरामत किया गया है ये इन में से जो इनका में है लीडर विक्की उर्फ संजे ये थाना कड़गर शेत्र का ही रहने वाला है बाकी इसके साथ के जो दो साथ ही है वो खाशिपूर के रहने वाले एक इसका दोस्त है एक इसके रिष्टे में ये दो चाचाब अतीजे लगते हैं इनका इनसे पूस्ताज की गई तो इनने ये बताया है कि लोकडाउन के बाद इनके पास पैसो की कमी होगे इसी के कारण इननों ने ये काम शुरू किया और इस से पहले इनके अपास इतियास इनके अथ ज़ुश रा नहीं है इसमें अभी रूपए नहीं थे दो तीन हजार रूपए ही थे इसलिक किसी ने कप्लेंड नी करी इस घ्टना में भी इन्होंने जो पैसे लिए उसमें से इन्होंने बताए कि 30 हजार रूपए इन्होंने वापस कर दिये थे कि तुम करें और इनका जियाना ही इसमें इक विक्की है ये इस आपको जेल ही पहुचाएगा और इनके द्वारा जो गटना की गए और इसके बाद जो पुलिस के गिरफ्तारी जिस तुरित रूप से आना कडगर ने करी है बहुती सरानिया है बाखी लोगों को भी इसमें लेसन मिलेगा कि प्राइम कर आसना मेशा जेल की हो रही जाता है